Hello guys, welcome to my channel Reetu ki duniya. हर हर महादेव। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ आलू की एक न्यू recipe, जो कि है dum aloo recipe. इसे आप ग्रेवी वाले aloo recipe में कह सकते हैं। ये एक शादियों में बनने वाली recipe है। इसे बनाने के लिए चाहिए हमें छोटे-छोटे आलू। जो आपके पास बड़े आलू हो तो आप उसको बीच में से कट कर सकते हैं। ये मेरे पास छोटे-छोटे आलू हैं, मैं आज इनकी dum aloo recipe बनाऊंगी। ये मैंने छोटे-छोटे आलू लिए हैं जिनको मैंने उबाल लिया है। उबाल के अच्छे से छिलका इनका उतार लिया है। चलो फ्लेम पर एक कढ़ाई रखते हैं। कढ़ाई में एक चम्मच ऑयल डालते हैं। ऑयल डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। जब हमारा जीरा अच्छे से भुन के लाल हो जाएगा तब हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को हमें ध्यान रखना है, काट के नहीं डालना। प्याज को हमें कद्दूकस करके या मिक्सी में पीस के डालना है। अभी हमारा जीरा अच्छे से भुन के लाल हो गया है तो अब इसमें हम प्याज डाल देंगे। प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। इसे तब तक भूनें जब तक ये ब्राउन कलर की ना हो। हम इसे अच्छे से भून लेंगे। हम इसे कच्चे में डाल देंगे और टमाटर तो हमारे जो है ना प्याज की खुशबू आएगी, तो इसलिए हम अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम टमाटर डाल लेंगे जो मैंने मिक्सी में पीस लिए। आपको भी मिक्सी में ही पीस लेना है, इनको मिक्सी में पीस के डाल देना है। इसमें मैंने तीन से चार हरी मिर्च डाली है साबुत। ये मैं इसमें अदरक डाल रही हूँ, जो कि ये अदरक पेस्ट नहीं है मेरे पास में, और मुझे ये पेस्ट की बजाय ऐसे कद्दूकस में जो बारीक वाला आता है पेस्ट ये अदरक करने के लिए, मैं उसमें कस के डाल दिया। ये मैंने इसमें लाल मिर्च डाल दी है एक चम्मच, आधा चम्मच हल्दी। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें हम एक पिंच वो डाल देंगे गरम मसाला और इसे चला देंगे। इसे हमें अच्छे से चलाना है और इसे अच्छे से पका लेना है। इसे तब तक पकाना है जब तक हमारा जो ग्रेवी है ये अपने आप ऑयल ना छोड़ दे, यानी अपने आप तेल ना छोड़ दे। ये देखिए आप साइड में इसमें तेल आना शुरू हो गया है। इससे हमें पता चल जाता है कि हमारा जो मसाला है, हमारी जो ग्रेवी है बहुत ही अच्छे से पक के यानी बन के तैयार हो गई है। अब इसमें हम एक गिलास पानी डाल देंगे। एक गिलास पानी डालने के बाद इसे हम अच्छे से पका लेंगे।
ये देखिए, अब के भी अच्छे से पकने के बाद खुद ही जो हमारी ग्रेवी है इसने ऑयल छोड़ दिया है। अब इसमें हम थोड़ी सी यानी एक कटोरी से भी कम दही डाल देंगे। दही को ध्यान रखना है, दही को अच्छे से फेंट लेना है, उसमें दाने दाने या कुछ ऐसा ना रहे, उसे हम अच्छे से बिल्कुल बारीक कर लेंगे। अब इसमें हम जो हमने आलू छीले थे, उबाल के जो आलू छीले थे, उनको हम डाल देंगे। आलू डालने के बाद इसे हम पाँच से दस मिनट के लिए उबलने पकने के लिए मतलब छोड़ देंगे। यानी जो हमारा ग्रेवी का मसाला है या नमक मिर्च जो भी इसमें मसाले में वो सारा टेस्ट जो आलू के अंदर तक पहुंच जाए, ताकि जो हमारे आलू हैं खाने में ऐसे ना लगे कि अलग सा अजीब सा टेस्ट ना आए। इसे हम पाँच से दस मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए हमारे अच्छे से पक के तैयार हो गए हैं। पाँच से दस मिनट तक मैंने इनको अच्छे से पका लिया है। जो भी इसका मसाले का जो टेस्ट है सब आलू में चला गया है। अब इसे हम नीचे उतार लेंगे गैस से। चलो आइए अब इसे सर्व करते हैं। ये देखिए जो हमारी ग्रेवी है उसका जो कलर आया कितना अच्छा आया है। ये देखिए ना इसमें मैंने कोई कलर वाली मिर्च ऐड की है ना ही कुछ, बस एकदम तीखी लाल मिर्च इसमें ऐड की है। ये देखिए हमारी जो सब्ज़ी कितनी अच्छे से बनके तैयार हो गई है। आपको ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं। आप, आपको recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। हर हर महादेव।